कोई व्यक्ति आखिर कितना कुरूर हो सकता है? आज जो कहानी हम आपको बताने जा रहे हैं, वो कुरूरता और बहशीपन की सारी हदों को पार कर देता है. आज की क्राइम की कहानी कमजोर दिल वालों के लिए बिलकुल नहीं है. इसे सुनकर आपका दिल दहल जाएगा. क्राइम ही कुछ ऐसा है, जिसके बारे में जो भी सुनता है, उसके हात-पाउं फूल जाते हैं, ये सोच कर कि क्या कोई इंसान इतना बड़ा दरिंदा भी हो सकता है? वो बॉलिवुड में कहते हैं न, कि मा बोलती है कि सोजा बरना गबबर आ जाएगा. भारत से हजारों मील दूर रशिया में कुछ ऐसा ही हुआ था, जहां इस क्राइम की कहानी बाहर आने के बाद लोग सकते में आ गए थे. कहानी की शुरुवात होती है 1992 में रशिया के शहर नवचे बुकसार्क से. रूस की राजधानी मौस्को से करीब 800 किलोमीटर पूर्व में वोलगा नदी के किनारे बसा ये शहर वैसे तो काफी शांथ और प्राकरतिक सुन्दर्ता से भरपूर है, लेकिन 1997 में इसी शांथ शहर में एक अत्यंद दिल दहला देने वाली घटना सामने आई. इसी साल की एक रात को व्लादिमीर निकुलायविच निकुलायव नाम का एक व्यक्ति अपने दोस्तों के साथ पार्टी करके देर रात अपने घर वापस जा रहा होता है. जब वो अपने घर के पास पहुँचता है, तो उसे अपनी बिल्डिंग के दरवाजे पर एक आद नशे में धुत एक दूसरे से कुछ बाथे करने लगते हैं, लेकिन जल्द ही ये बाच्चीत एक जगडे में तबदील हो जाती है. दोनों किसी कारणवश एक दूसरे पे जोड़-जोड से चिलाने लगते हैं. दूसरा आदमी निकुलायव पर चीकते हुए अपने हाथो उसकी मौत हो जाती है. उस आदमी को मरा हुआ देखकर निकुलायव का नशा थोड़ा घटता है और अपने किये को देखकर उसके होश उड़ जाते हैं. वो जल्दी से अपने आसपास नजर दोड़ाते हुए ये देखने की कोशिश करता है कि कहीं उसे किसी ने देखा तो पर रात काफी होने की वज़े से वहाँ कोई नहीं होता जो निकुलाइफ को ये हत्या करते हुए देख सके इसका फाइदा उठा कर वो शब को अपनी पीट पर लात कर अपनी बिल्डिंग के अंदर ले जाता है उसके बाद उसे सीडियों से घसीटते हुए उपर अपने कमरे के बातरूम में जाकर पटक देता है यहाँ से शुरुवात होती है एक ऐसी कहानी की जिसे सुनकर आपकी रूखाप उठेगी उस व्यक्ति को अपने घर लाने का निकुलायव का मकसद था उसके मृध शरीर के कई टुकडे करना जिससे उस लाश को ठिकाने लगाने में आसानी होती यही सोच कर उसने उस व्यक्ति के शरीर से कपड़े उतारे और अपने पास रखी एक आरी से उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े करने लगा एक एक करके बड़ी ही बेरहमी से उसने उस मरे हुए शरीर में हात, पैर और धड़ को अलग-अलग कर दिया इतनी बेरहमी के बार निकुलायव का लाश को ठिकाने लगाने का मकसद पूरा हो जाना चाहिए था लेकिन अफसोस वो सिर्फ यहीं तक नहीं रुका लाश को काटते हुए एक पल ऐसा आया जब इसके मन में और भी जादा हैवानिय जाग उठी जब वह उस शरीर के टुकडे कर रहा था तब ही उसकी नजर उस व्यक्ति की जांगों पर पड़ी वहां उसके दिमाग में एक ऐसा विचार आया जिसके बारे में क्रूर से क्रूर व्यक्ति भी शायद नहीं सोच सकता उसने उस म्रत शरीर के जांगों को काट कर उसे उबालना शुरू कर दिया जब वो मास उबल गया तो इस हैवान ने उसे खाना शुरू किया आप ही सोचिए क्या इसे दरिंदगी के अलावा कुछ और कह सकते हैं ये काम तो कोई नर्भक्षी ही कर सकता है ताजुप की बात ये है कि इसके पहले कभी भी निकुलाइफ के मन में नर्भक्षी बनने का खयाल तक नहीं आया था लेकिन वो कहते हैं ना कि किसी किसी पल में इनसान शैतान बन जाता है लाश को काटते वक्त निकुलाइफ कुछ वैसा ही बन गया आपको जानके बेहत पीडा होगी कि इस इनसान रुपी राक्षस को जब उबाले हुए मास का स्वात पसंद नहीं आया तब इसने बड़ी तसल्ली से उस मास को तवे पर भूनने की तैयारी शुरू कर दी उस मरे हुए व्यक्ति के जांगों के उबाले हुए मास को इस दरिंदे ने और छोटे टुकडों में काट कर उसे तल दिया इस तले हुए मास को खा कर निकुलाइफ को मज़ा आया और धीरे धीरे इनसान का मास उसके लिए एक स्वादिष्ट भोजन बन गया निकुलाइफ ने इसके बाद एक और कतल किया और बदकिस्मती से उसका भी यही अंजाम हुआ सबसे पहले वो किसी को मारता और उसके बाद उस मरत शरीर से हर तरह के मास के लोथनों को निकाल के खाने में इस्तमाल करता हद तो तब हो गई जब इसने इनसानी मास को बाजार में बेचना शुरू कर दिया मास का व्यापार करने वाले एक बाजार में निकुलाइफ ने कंगारूं का मास बता कर 5 किलो इनसानी मास बेच डाला यही नहीं इसने exotic मीट बोल कर अपने दोस्तों को भी इस अपराद में शामिल कर लिया इसने अपने दोस्तों को अपने कतल किये हुए शिकार का मास बेचा और उन पैसों से अपने लिए शराब और ड्रक्स खरीदे जब इसके एक दोस्त ने इसके दिये हुए मास को अपने घर ले जाकर बीवी को दिया तो उसने उस मीट के मुमोज बनाए ये मुमोज निकुलायव के दोस्त और पत्नी ने खुद तो खाए ही साथ ही साथ अपने बच्चों को भी खिलाया सोचिये कैसा लगा होगा उन माबाप को जब उन्हें ये पता चला होगा कि जो मास उन्होंने कंगारूं का मीट समझकर अपने बच्चों को खिलाया है वो दरसल इंसानी मास है सुनकर ही बदन सिहर जाता है करीब दो सालों तक इस दरिंदे की यही कर्टू जारी रही अगर ये पकड़ा नहीं जाता तो पता नहीं और कितने लोगों को बेरहमी से मार कर ये उन्हें खाने के लिए इस्तमाल करता रहता वो तो भला हो मीट बाजार से मास खरीदने वाली एक औरत का जिसे निकुलायव द्वारा बेचे गए मास से कंगारूओं के मास के कोई निशान नहीं मिले ये औरत इसके पहले कंगारूओं का मास खा चुकी थी इसी लिए उसे उसका टेस्ट पता था शक होने पर उस औरत ने निकुलायव द्वारा बेचे गए मास को एक लैब में टेस्ट कराने बेचा वहां से उसने जो सुना उससे उसके पैरो तले जमीन किसक गई लैब के डॉक्टर ने उस औरत को बताया कि टेस्ट की हुए मास में इनसानी खून के पुकता सबूत मिले हैं इस बात से आतंकित होकर महिला ने पुलिस को सारी बात बताई जब पुलिस निकुलायव को गिरफतार करने उसके घर पहुँची तो वहां जो मिला उसे देखकर पुलिस वालों की सिट्टी बिट्टी गुम हो गई शायद उन्होंने भी अपने करियर में पहली बार इतना बिवत से द्रश्यता देखा होगा लेखिका सौंट्रा अपनी किताब True Vampires Bloodsucking Killers Past and Present में इस पूरे वाक्य का जिक्र करती है पुलिस को चूले पर भुना हुआ इंसानी मास से भरा एक पैन मिला और ओवन में एक अन्य नर्भक्षी पकवान मिला उसने शरीर के बाखी अंगों को बाहर जमा कर रखा था जिसे उसने अपनी बालकनी में बर्फ में पैक किया था ये सब देखकर यकीनन पुलिस वालों के भी रोंग्टे खड़े हो गए होंगे साल 1997 में निकुलायव को गिरफतार करने के तुरंत बाद जब उसे कोर्ट में पेश किया गया तब उसे देखना अपने आप में एक भयावै द्रश्य था उसे अपने द्वारा किये गए गुनाहों का कोई पचतावा नहीं था वो हसते और मुस्कुराते हुए कोर्ट में पेश होकर ये बताता है कि अगर उसे गिरफतार नहीं किया जाता तो वो इसी तरह इंसानी मास को खाने के लिए और कतल करता पुलिस कस्टिडी के दोरान वो पुलिस वालों से अपने अपरात के बारे में मजाक करते हुए कहता है कि जो इंसानी मास उन्हें उसके घर के बाहर बर्फ में दबी मिली थी उसे खाने दिया जाए वरना वो बेकार हो जाएगी इससे आप खोदी समझ सकते हैं कि ये इंसान समाज के लिए कितना खतरनाक है गिरफ्तारी के तुरंत बाद 1997 में सारे सबूतों को देखते हुए इस दरिंदे को सजाय मौत सुनाई गई लेकिन इसे फासी चड़ाने में दो साल का समय लग गया तब तक साल 1999 आचुका था और रश्या में फासी की सजा पर प्रतिबंद लगाने का नियम लागू हो चुका था इसलिए निकुलायव फासी से बच जाता है लेकिन इसे समाज में खुला छोड़ना तो काफी कतरनाक है इसलिए इसे उम्र कैद की सजा देकर मैकसिमम सेक्यूरिटी वाले के सिक्स डॉल्फिन प्रिजन में रखा गया है कजाकिस्तान से लगे रूसी बॉर्डर पर बनी ये जेल अपने आप में काफी कुख्यात है जेल के नियम काफी कड़े हैं और कैदियों को घूमने फिरने की भी आजादी नहीं दी जाती है दिन के समय में किसी भी कैदी को अपने बिस्तर पर बैठने या लेटने की सक्त मना ही है जब भी इन्हें इनके छोटे से से बाहर निकाला जाता है इनके मूँ काले कपड़े से ढख दिये जाते हैं हर 15 मिनट पर जेल के गाड़ पूरे सेल में पहरा देते हैं ताकि सारे कैदी नियमों का अक्षरशा पालन करें कहा जाता है कि इस जेल से पीछा चुड़वाने का एक ही तरीका है मौत उसके बिना यहां से निकल पाना ना मुम्किन है जेल की नियम सचमुच काफी कड़े हैं और हो भी क्यों न निकुलायव जेसे खुकार और दरिंदगी के हदों को पार कर चुके करीब 700 सीरियल किलर्स और टेरिस्ट्स यहां बंद हैं निकुलायव द्वारा मारे गए लोगों के परिजनों ने निकुलायव की फासी रुख जाने पर काफी खुशी जाहिर की थी उनका मानना है कि मौत की सजा इस खुनी दरिंदे के लिए काफी आसान सजा होती वो चाहते हैं कि ये वहशी जिन्दगी भर के लिए जेल की सलाखों के पीछे रहे और असली में भी इसके बाहर आने की कोई संभावना नहीं दिखती है इसे जिन्दगी भर के लिए इसी जेल में सड़ना होगा शायद ये इसके पापों की थोड़ी उचित सजा हो अगर आप सोचेंगे कि इतना भयावे काम करने के बाद और ब्लैक डॉल्फिन जेल में जिन्दगी भर के लिए सड़ने की सजा मिलने के बाद इस दरिंदे को कुछ तो अकल आई होगी अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आप बिलकुल गलत सोचते हैं इस इंसान में अपने किये का एक रत्ती भर भी पच्चतावा नहीं है बलकि अपने द्वारा किये गए खौफ नाक अपरादों के बारे में ये विस्तार से और बड़े चाव से बताता है National Geographic Channel की एक डॉक्यूमेंटरी Inside Russia's Toughest Prisons के सिलसले में जब निकुलायव से कैमरा के सामने अपने अपरादों का जिक्र करने को कहा गया तो इसने बड़ी ही बेशर्मी से हसते और मजे लेते हुए पूरी कहानी बया की इस डॉक्यूमेंटरी को देख कर किसी भी इंसान का मन कुंठित हो जाएगा जब निकुलायव अपनी जुर्म की दास्तान सुना रहा था तो उसे देख कर वहां बैठे जेल वाडन और बाकी पुलिस वालों के भी खोश उड़ गए वे सकते में आकर बिल्कुल सन्न होकर इसकी बातों को सुन रहे थे मानोंने विश्वास ही नहीं हो रहा हो कि कोई इतना बड़ा अमानुष कैसे हो सकता है आप भी इसके चहरे और हाव भाव को देख कर सन्न रह जाएंगे फिलाल निकुलायव जिन्दगी भर के लिए उसी जेल में बंद रहने को मजबूर है फिलाल वो 63 साल का हो चुका है और उसके किये गए अमानुवी जुर्म भी 30 साल पुराने हो चुके हैं लेकिन आज भी इसे रशिया के सबसे बुरे अपरादियों में गिना जाता है एक ऐसा कैदी जिसका सुधार संभव ही नहीं है क्या आपको लगता है कि इसे आजीवन जेल में रखना एक उचित सजा है या फिर इन जैसे खतरनाक दरिंदों के लिए कोई और ऐसा कानून होना चाहिए जो इनके किये गए जुर्म के बराबर हो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें हम जल्द ही हाजिर होंगे क्राइम की एक और कहानी के साथ तब तक अपना और अपनों का खयाल रखें नमस्कार